तडपता हुआ दोडता हुआ आएगा जिन्द की भर गुलामी करेगा फोरा नसर आपके बिना एक पल भी रह नहीं पाएगा जी हाँ अगर आप वसीकरन करकर के ठक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए ऐसी विधी लेकर आए हैं जिसक यह सुनने में बड़ा ही अजीब लग रहा होगा लेकिन यह सच है अगर आप इस विधी को करोगे तो आपको इसका रिजल्ट 100% मिलेगा तब आप विश्वास करोगे कि हाँ यह रियल विधी है तो आपको क्या करना है और किस परकार से करना है हम सब कुछ आपको बताएं आपको इस विधी को करने के लिए किसी तांतरीक, बाबा, मौल भी, बंडित, किसी के पास जाने की कोई आप सकता नहीं है आप घर बेटे खुद से इस विधी को अपने आप कर सकते हैं आप यहां लड़का हो यह लड़की इस्त्री हो प्रुस हो कोई भी हो खुद से अप आपने आप इस विदी को कर सकता है और किसी को भी अपने वसमें कर सकता है जी हां किसी को भी अपने वसमें कर सकता है तो आपको यह विदी किस परकार से करनी है और कैसे करनी है हम सब कुछ आपको बताएंगे तो आपको ध्यान से देखना है किस परकार से आपको करना है और क किसी भी समय कर सकते हैं इसमें time समय दिन का कोई भी विसेश मेह तो नहीं है तो आपको इस परकार से एक box बना लेना है इस परकार से और हूँ है यहाँ पर लिखना है 786 गध्यान से देखना है जैसे जैसे हम बताते हैं वैसे वैसे यह आपको करना है तो आपको इस box को बनाना है नो खानों को यह box है इस परकार से आपको बनाना है और इसको कहां से बनना है इसकी भी एक भरने की चाल होती है तो जिस परकार से हम आपको भरने के लिए बताएंगे उसी परकार से आपको इसे भरना है तो सबसे पहले आपको यहां पर 4 लिखना है फिर यहां पर आपको 0 यहां पर 16 यहां पर 1 यहां पर 7 यहां पर 14 यहां पर 48 यहां पर 3 और यहां पर 8 अब आपको यहां नीचे अपने प्यार का नाम लिखना है जैसे कि आपका प्यार का नाम गीता है तो यहाँ पर गीता प्लस रमेश आपका नाम रमेश है तो अपना नाम यहाँ पर प्लस वस यह लिखना है और एक वसीकरन का बहुत ही पावरफुल मंत्र है वो मंत्र आपको लिखना है और बोलना है तो क्या है वे मंत्र हम आपको बत जगन मोहिनी जगन मोहिनी अमूकी अमूकी के स्थान पर आपको अपने प्यार का नाम लेना है वस फट सुआ इस मंतर को इस परकार से आपको बोलना है इस परकार आपको यह बना लेना है और यह मंतर लिखना है और आपको बोलना है अपने प्यार का नाम लेते हुए इस मंतर को बोलना है मंतर को कैसे बोलना है ओम, क्लीम, जग, मोहिनी अमूकी के स्थान पर अपने प्यार का आपको नाम बोलना है वस फट स्वा इस मंत्र को आपको कितनी बार बोलना है इसको आपको 20 किस बार बोलना है इस मंत्र को आपको 21 बार बोलना है अब इसको क्या करना है आपको अपने तकिये के नीचे रखकर सो जाना है और अगली सुबह अगले दिन सुबह के टाइम जब आप उठो सुबह के ट अबाइद कर दे किसी चोराय पर रख्याई या फिर लाइटर की साहिता से इसको जला दे जलाने के बाद जो इसकी राक बचेगी इसकी राक को आपको बाहर फैंक देना है यह उस इस तरीके घर के बाहर फैंक देना है बस इतना सा कारिया आपको करना है इतना कारिया करने के आप देखेंगे जिस भी लड़की के लिए आपने यह विदी करी है वह लड़की आपके वसी भूत हो जाएगी आप से मिलने के लिए तड़प उठेगी आप से संपर करने के लिए बेचैन हो जाएगी आपके पास चली आएगी और साथ जनमों तक भी आपके पीछा नहीं छोड़ेगी यह इतनी पाउट फुल भी दिया है अजमा कर देखें आपको इसका रिजल्ट हंट्रेट परसेंट मिलेगा